Welcome back to notice job twenty में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए न्यू जॉब का नोटिफिकेशन लेकर आया हूं। आज जो जॉब आया हुआ है Airport Authority of India की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें आप लोगों को Junior Executive रिकमेंडेशन की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है। सौ नोटिफिकेशन देखिए जारी कर दिया गया हुआ है। फॉर्म जो है Starting Date आप लोगों को 22 दिसंबर से फॉर्म स्टार्टिंग है। 21 जनवरी Last Date दिया गया हुआ है। एप्लीकेशन स्टार्ट Last Date दिया गया हुआ है। Application Fee के बात करें तो जनरल OBC EWS का तीन सौ रुपया फीस लगेगा, SC ST PH का जीरो रुपीज़ लगेगा और कैटेगरी फीमेल का जीरो रुपीज़ फीस लगेगा। इसमें कोई आप लोगों का फीस चार्ज नहीं लगेगा। Merit List के आधार पर यह आप लोगों को जॉब दिया जाएगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन लिया जाएगा। एज लिमिट के बात करें तो मिनिमम मैक्सिमम आप लोगों को सत्ताईस वर्ष एज होनी चाहिए। इक्कीस इक्कीस जनवरी 2023 के अनुसार आप लोगों को एज हो जानी चाहिए। एज में आप लोगों को रिलीज भी दिया जाएगा। सिलेक्शन प्रोसेस के बात करें तो आप लोगों को जैसे बीए बीटेक सिविल इंजीनियरिंग जो भी आप लोगों किए हैं तो उसके स्क्वायर पे आप लोगों को मेरिट लगाया जाएगा, उसी का स्क्वायर पे मेरिट लगाया जाएगा। उसके बाद आप लोगों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन लिया जाएगा और मेडिकल एग्जामिनेशन लिया जाएगा या टेस्ट लिया जाएगा और आप लोगों को सिलेक्शन किया जाएगा। टोटल पोस्ट के बात करें तो पाँच सौ छियानवे पोस्टों पर यह वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें आप लोगों को सिविल के बात करें तो सिविल में देखिए बासठ पोस्ट दिया गया हुआ है। बीए बीटेक सिविल इंजीनियरिंग से पास होनी चाहिए। गेट बीस बीस इक्कीस बाईस, जो बीस इक्कीस बाईस में पास किए हैं वही क्वालिफाई कर सकते हैं। क्वालिफाइड स्टूडेंट इसमें फॉर्म को भर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल में आप लोगों को चौरासी पद दिया गया हुआ है, जिसमें बीए बीटेक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर मांगी गई है, जिसमें बीस इक्कीस और बाईस में क्वालिफाइड हुए हैं वही आप लोग फॉर्म को भर सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स में आप लोगों को सबसे ज़्यादा पोस्ट दिया गया हुआ है, चार सौ चालीस पद दिया गया हुआ है। इसमें भी आप लोगों को एजुकेशन सेम है, इलेक्ट्रॉनिक्स से आप लोगों को इंजीनियर होनी चाहिए या इलेक्ट्रिकल भी रहेगा तो आप लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। बीस इक्कीस बाईस में आप लोगों को क्वालिफाइड होनी चाहिए। आर्किटेक्चर का है जो दस पद दिया गया हुआ है, इसमें आप लोगों को बैचलर डिग्री मांगी गई है। बैचलर डिग्री में आर्किटेक्चर के से आप लोगों को बैचलर डिग्री होनी चाहिए और ये बाईस में क्वालिफाइड होनी चाहिए। सिंपल सी बात बोल दी गई है कि इसमें आप लोगों को बाईस में पास होनी चाहिए। कैटेगरी वाइज वैकेंसी आप देख लीजिए।
सिविल में आप लोगों को जनरल का बत्तीस सीट दिया गया हुआ, ओबीसी का ग्यारह दिया गया हुआ, ईडब्ल्यूएस का छः दिया गया हुआ, SC का नौ दिया गया हुआ, ST का छः दिया गया हुआ, टोटल बासठ पद दिया गया हुआ। इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिकल में आप देखिए सैंतालीस पद दिया गया हुआ है, जनरल का, ओबीसी का उन्नीस दिया गया हुआ है, ईडब्ल्यूएस का आठ दिया गया हुआ, SC का छः दिया गया हुआ, ST का चार दिया गया हुआ, टोटल चौरासी पद दिया गया हुआ। इलेक्ट्रॉनिक्स का है जो आप लोगों को एक सौ सतासी पद दिया गया हुआ है, जनरल का एक सौ ग्यारह पद दिया गया हुआ, ओबीसी का चौवालीस पद दिया गया हुआ है, ईडब्ल्यूएस का सड़सठ पद दिया गया हुआ है, SC का ST का इकतीस पद दिया गया हुआ है, टोटल चार सौ चालीस पद दिया गया। इसमें आप लोगों।